ग्रेट इंडियन फेस्टिवल के लिए अब ज़्यादा टाइम बचा नहीं है, एट अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएगी, तो चार दिन बचे हैं मात्र। और अगर आपने अभी तक अपना लैपटॉप सेलेक्ट नहीं करा है तो इस वीडियो में हम बात करेंगे जो भी लैपटॉप अमेजोन के ऊपर अवेलेबल है और फिफ्टी थाउजेंड से हम सेवेंटी थाउजेंड के अंदर बात करेंगे कि कौन सा लैपटॉप बेस्ट रहेंगे और किस प्राइस के अंदर आपको बाई करना चाहिए। तो अभी प्राइस वगैरह तो कुछ भी रिवील नहीं हुआ है कि कौन सा लैपटॉप किस बजट के अंदर मिलेगा। कुछ लैपटॉप है जिनका प्राइस थोड़ा सा कम हुआ है, लेकिन बाकी ज़्यादातर लैपटॉप ने अपना प्राइस इंक्रीज़ कर दिया है ताकि सेल आए तो उस टाइम फिर डिक्रीज़ करें तो लगे कि हाँ पहले इतने का था अब थोड़ा सा कम हुआ है। लेकिन कुछ लैपटॉप अभी भी काफ़ी अच्छा डिस्काउंट दे रहे हैं, तो अगर सेल वगैरह आएगी तो उनका प्राइस उस टाइम ज़्यादा डिक्रीज़ नहीं होगा। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फिफ्टी थाउजेंड से सेवेंटी थाउजेंड के अंदर Best Gaming laptop की। तो सबसे पहले अगर बात करें, अगर आपका बजट काफ़ी कम है और आपको लैपटॉप लेना है वीडियो एडिटिंग के लिए और थोड़ी बहुत आपको गेमिंग करनी है और आपको कोडिंग प्रोग्रामिंग वगैरह करनी है और थिन एंड लाइट कैटेगरी का आपको लैपटॉप चाहिए, तो फिर Acer Aspire 5 सबसे बेस्ट रहेगा। इसका प्राइस अभी फोर्टी नाइन थाउजेंड है, सेल वगैरह में थोड़ा और भी कम हो सकता है। अगर बात करें सेकंड लैपटॉप की तो आता है MSI की तरफ से G F sixty three thin. इस लैपटॉप को आपको तभी लेना अगर आपका मेन प्रायोरिटी गेमिंग है, अगर आपको गेमिंग में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है और आप अपना बजट ज़्यादा इंक्रीज़ भी नहीं कर सकते हैं, फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर नहीं जा सकते हैं, तो फिर इस लैपटॉप के लिए आपको जाना चाहिए। इसमें I five eleven two sixty H C P U मिलता है, उतना अच्छा भी नहीं बट ठीक ठाक सी पी यू है। और इसमें जो जी पी यू मिलता है वो आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी मिलता है। तो ये अभी के अकॉर्डिंग सबसे सस्ता लैपटॉप है जो कि आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी के साथ में आता है। और साथ में इसका थोड़ा वेट भी कम है, थिन एंड लाइट कैटेगरी का गेमिंग लैपटॉप है, वन पॉइंट एट के जी इसका वेट है। और इस लैपटॉप को आपको फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर बिल्कुल भी बाई नहीं करना है, फिफ्टी थाउजेंड के अंडर ही ये लैपटॉप आपको मिलेगा। तो जो भी लैपटॉप मैंने सेलेक्ट करे हैं जिनके बारे में मैं बात कर रहा हूँ, लैपटॉप यही रहेंगे सेल में, बस इनके प्राइस में डिक्रीज़ देखने को मिलेगा। तो उस टाइम भी मैं वीडियो लाऊंगा, बट जो लैपटॉप है यही रहने वाले हैं। और अगर आपका बजट सेवेंटी थाउजेंड के ऊपर है तो फिर मैं उसके लिए डेडिकेटेड वीडियो लाऊंगा, हर बजट के अंदर मैं वीडियो लाऊंगा। नेक्स्ट जो लैपटॉप है वो आता है MSI की तरफ से, MSI Bravo fifteen, Ryzen five है इसमें भी, और फिफ्टी सिक्स हंड्रेड एच और चार जी बी का इसमें ग्राफिक कार्ड मिलता है जो कि है ए एम डी का Radeon R X five five double zero M. इसका भी प्राइस फिफ्टी टू थाउजेंड है, बट जब सेल में आएगा तो ये फिफ्टी थाउजेंड के नीचे ही रहेगा, फिफ्टी थाउजेंड से ऊपर इसे बाई नहीं करना है। नेक्स्ट लैपटॉप है HP Victus, और HP Victus का जो ये मॉडल है इसमें भी सेम सी पी यू मिलता है जो कि मैंने अभी बात करी Ryzen five fifty six hundred H. इसमें जो ग्राफिक कार्ड मिलता है वो है Radeon R X six five double zero M और फिफ्टी वाट की टी जी पी मिलती है इसमें। इस लैपटॉप को भी फिफ्टी थाउजेंड के अंडर ही लेना है, फिफ्टी थाउजेंड से ऊपर नहीं लेना है। और एक और प्रॉब्लम लगी मुझे HP Victus में, जो पहले HP Victus सिक्सटीन था उसमें बजट के अंदर भी सेम स्पेक्स के साथ में सेवेंटी वाट आवर की बैटरी मिलती थी, लेकिन अब फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच का लैपटॉप आ गए हैं तो इनमें आपको फिफ्टी थ्री वाट आवर की बैटरी मिलती है, तो बैटरी बैकअप के अकॉर्डिंग उतना अच्छा नहीं है। तो अब अगर मैं बात करूं कि बेस्ट कौन सा है, देखो सारे लैपटॉप बेस्ट हैं, हर एक पर्सन की नीड अलग अलग होती है, हम सिर्फ ये नहीं बोल सकते हैं कि ये लैपटॉप अच्छा है। अभी आगे मैं जिन लैपटॉप के बारे में बात भी कर रहा हूँ तो उनकी अपनी अपनी क्वालिटी है, तो आपके लिए कौन सा लैपटॉप बेटर रहेगा वो आपको डिसाइड करना है। नेक्स्ट लैपटॉप की अगर बात करें तो वो आता है लेनोवो की तरफ से, अच्छा डिस्काउंट मिल रहा है। इसमें जो सीपीयू मिलता है Ryzen five sixty six hundred H, sixty six hundred H C P U जो है वो राइजन फाइव फिफ्टी सिक्स हंड्रेड से बेटर है। और अगर इंटेल से कंपेयर करें तो Intel i five twelve four fifty H से भी ये थोड़ा सा बेटर है। लेकिन अगर बात करें इंटेल की आई फाइव ट्वेल्व फाइव हंड्रेड एच तो ट्वेल्व फाइव हंड्रेड एच बेटर है। तो ये लैपटॉप में भी काफ़ी अच्छा डिस्काउंट भी मिल रहा है अभी, और इसमें साथ में R T X thirty fifty G P U भी मिल रहा है और फिफ्टी फाइव थाउजेंड अभी इसका प्राइस है, लेकिन सेल वगैरह में थोड़ा सा और भी कम हो सकता है, तो आप वेट कर लो। और अगर बात करें नेक्स्ट लैपटॉप की तो ये लैपटॉप भी HP Victus, इसमें जो है वो इंटेल का सी पी यू मिलता है और साथ में इसमें G T X sixteen fifty graphic card मिलता है। तो ये लैपटॉप भी फिफ्टी थाउजेंड के अंदर बेस्ट रहेगा अगर आपकी मेन प्रायोरिटी वीडियो एडिटिंग है। नेक्स्ट लैपटॉप की बात करें तो आता है एसूस की तरफ से ASUS TUF F fifteen. अब इस लैपटॉप में अगर आपको ज़्यादा बेटर बैटरी बैकअप चाहिए तो इस लैपटॉप के साथ आप जा सकते हैं। इसमें 90 वाट आवर की बैटरी मिलती है, साथ में R T X thirty fifty graphic card मिलता है और सी पी यू भी ठीक ठाक मिलता है, eleven four hundred H C P U मिलता है। तो इस लैपटॉप के साथ आप तब जा सकते हैं अगर आपको सारी चीज़ें बैलेंस में चाहिए, बैटरी परफॉर्मेंस वगैरह, बिल्ड क्वालिटी वगैरह। और ये लैपटॉप फिफ्टी फाइव थाउजेंड तक बेस्ट रहेगा। Next laptop HP Victus sixteen है, सिक्सटीन पॉइंट वन इंच की डिस्प्ले है, Ryzen five fifty six hundred H C P U, R T X thirty fifty G P U और इसमें सेवेंटी वाट आवर की बैटरी मिलती है और रैम एस एस डी दोनों को अपग्रेड कर सकते हैं। और ये लैपटॉप भी 55 या 60,000 के अंडर बेस्ट रहेगा क्योंकि इसमें बैटरी बैकअप भी अच्छा मिलता है और सी पी यू जी पी यू भी अच्छा है। नेक्स्ट लैपटॉप आता है लेनोवो की तरफ से, ये सेम वही मॉडल है जिसकी मैंने पिछले अभी बात करी थी, बट इसमें जो है वो सिक्सटीन जी बी रैम मिलती है तो इसका प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है। तो आप देख लेना फिर सिक्सटीन जी बी रैम के लिए आपको जाना है या फिर एट जी बी रैम या फिर बाद में आप अपग्रेड कर लेंगे, जैसे भी आपकी मर्जी है। बट मेरे अकॉर्डिंग अगर अभी देखें तो फिफ्टी एट जी बी का जितनी कॉस्ट होती है उसके अकॉर्डिंग तो इसका प्राइस ज़्यादा है, तो आप एट जी बी ले लेंगे, बाद में अलग से अगर आप रैम ले लेंगे तो वो ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। और नेक्स्ट लैपटॉप की अगर बात करें तो वो आता है एसर की तरफ से Acer Nitro 5। अब Acer Nitro 5 जो ये लैपटॉप है इसमें जो सी पी यू मिलता है Ryzen five seventy five thirty five H S, ये एच एस सीरीज़ का सी पी यू है, थोड़ा सा और ज़्यादा पावर एफिशिएंट है। अगर बात करें Ryzen five sixty six hundred H और five seventy five thirty five H S की, तो दोनों में कोई परफॉर्मेंस में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, सिमिलर सी परफॉर्मेंस मिलती है बस, लेकिन जो ये नाइट्रो में ये थोड़ा लेटेस्ट है, पावर एफिशिएंसी थोड़ी सी बेटर मिलती है। तो वैसे तो इसका प्राइस अभी सिक्सटी फाइव थाउजेंड है, लेकिन सेल वगैरह में इसका प्राइस और डिक्रीज़ हो जाएगा तो सिक्सटी थाउजेंड तक ये मिल सकता है। तो ये काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी लैपटॉप है, R T X thirty fifty G P मिलता है इसमें भी। नेक्स्ट लैपटॉप आता है डेल की तरफ से, Dell G15, इसमें twelve five hundred H C P U मिलता है, R T X thirty fifty G P U मिलता है। और ये जो लैपटॉप है ये भी आपको सिक्सटी टू थाउजेंड तक मिल सकता है। इसका अभी प्राइस है sixty seven thousand. Next laptop Acer Nitro five, ये इंटेल वाला मॉडल है, तो ये इंटेल के सी पी यू के साथ में आता है, ट्वेल्व जन का सी पी यू है और R T X thirty fifty G P U मिलता है।
और इसका भी प्राइस है सिक्सटी नाइन थाउजेंड, लेकिन ये भी सिक्सटी फाइव तक मिल जाएगा सेल वगैरह में। नेक्स्ट है HP Victus, इसमें I five twelve four fifty H C P U, R T X thirty fifty G P U और सेवेंटी वाट आवर की बैटरी है। ये लैपटॉप भी सिक्सटी फाइव थाउजेंड तक वैल्यू फॉर मनी रहेगा और अगर आपको बैटरी पिकअप अच्छा चाहिए तो इसकी तरफ आप जा सकते हैं। नेक्स्ट लैपटॉप आता है एसूस की तरफ से, ASUS TUF F fifteen. ये वाला लैपटॉप में बैटरी भी अच्छी मिलती है, सी पी यू भी अच्छा मिलता है, जी पी यू भी अच्छा मिलता है। नाइन्टी वाट आवर की बैटरी है इसमें, तो ये बिल्ड क्वालिटी भी इसकी अच्छी है। तो ये लैपटॉप अभी इसका प्राइस है एटी वन थाउजेंड। ये लैपटॉप जो है वो सेवेंटी थाउजेंड के ऊपर लेना ही नहीं है। तो ये जितने भी लैपटॉप मैंने अभी आपको बताए हैं आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी के साथ में, ये सेवेंटी थाउजेंड के ऊपर बिल्कुल भी नहीं लेने हैं। कोई भी laptop R T X thirty fifty के साथ में आता है तो सेवेंटी थाउजेंड के ऊपर उन्हें बिल्कुल भी नहीं लेना है। और अगर आपको कोई लैपटॉप मिल भी रहा है सेवेंटी फाइव के ऊपर तो उसमें बेटर सी पी यू होगा, या तो उसमें आई सेवन ट्वेल्व जेन का सी पी यू होगा और आर टी एक्स थर्टी फिफ्टी होगा। तो फिर आपको ये देखना है कि आपको भाई ज़्यादा बेटर सी पी यू चाहिए या फिर आपको बेटर जी पी यू चाहिए। अब इसके बाद अगर आपको इस बजट के अंदर एडिटिंग के लिए लैपटॉप लेना है तो वो नीड के ऊपर डिपेंड करता है। वीडियो एडिटिंग तो इसमें भी आप कर सकते हैं, बट अगर आपको hundred percent S R G B चाहिए, वीडियो एडिटिंग आपकी मेन प्रायोरिटी है, थिन लाइट कैटेगरी का लैपटॉप लेना है, तो उनके लिए मैं अभी आपको बताऊंगा दो मॉडल आपको मिलते हैं इस बजट के अंदर। तो वीडियो एडिटिंग के लिए जो पहला लैपटॉप आता है Asus VivoBook Pro 15, तो इसमें काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले मिलती है, फुल एच डी डिस्प्ले है, ओ एल ई डी डिस्प्ले मिलती है, सिक्सटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है और hundred percent D C I P three colour gamut मिलता है और सिक्स हंड्रेड निट्स की ब्राइटनेस मिलती है। बाकी अगर बात करें सी पी यू की तो इसमें Ryzen five fifty six hundred H C P U मिलता है, R T X thirty fifty G P U मिलता है, sixteen G B RAM, five twelve G B S S D है और ये लैपटॉप भी सिक्सटी फाइव थाउजेंड तक मिल जाएगा। और अगर आपको वेट की बात करें तो इसका वेट है वन पॉइंट सिक्स फाइव के जी, तो काफ़ी लाइट वेट भी है। लेकिन अगर आपको बेटर सी पी यू चाहिए और थिन लाइट कैटेगरी का लैपटॉप चाहिए बट डिस्प्ले कलर एक्यूरेसी आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, तो फिर ये लैपटॉप ले सकते हैं। ये भी Asus VivoBook Pro 15 है, बट इसमें हंड्रेड परसेंट कलर एक्यूरेसी नहीं मिलती है। इसमें जो सी पी यू मिलता है वो थोड़ा बेटर है। इसमें Ryzen seven fifty eight hundred H मिलता है, फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच के साथ में ये डिस्प्ले आती है और sixteen G B RAM, five twelve G B इसमें भी एस एस डी मिलती है, R T X thirty fifty G P U मिलता है। बट इसमें अगर वेट की बात करें तो वन पॉइंट एट के जी इसका वेट है, लेकिन अगर डिस्प्ले कलर एक्यूरेसी की बात करें तो ये सिंपल 45% एन टी एस सी के साथ में और ये डिस्प्ले 144 हर्ट्ज़ के साथ में आती है। तो इस बजट के अंदर ये सारे बेस्ट लैपटॉप मिलते हैं, तो आप वीडियो को सेव करके रख लेना, जब सेल आएगी तो उस टाइम आप इन लैपटॉप को बाई कर सकते हैं। इन सारे लैपटॉप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप मेरे लिंक के थ्रू बाई करेंगे थोड़ी मेरी भी हेल्प हो जाएगी, तो प्लीज़ मेरे लिंक के थ्रू बाई करना। अगर आपका कोई डाउट है तो कमेंट करके बताइए। अगर आपको लैपटॉप बाइंग गाइड चाहिए तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे डीएम कर सकते हैं, मैं आप सभी को रिप्लाई करता हूँ। चैनल पर नए आए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लेना।